Hello everyone welcome to Complex Engineering तो अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं SR latch के बारे में। ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है कि लैच का मतलब क्या होता है और फ्लिप फ्लॉप का मतलब क्या होता है। और लैचेस और फ्लिप फ्लॉप के बीच में डिफरेंस क्या होता है उसके बारे में भी हमने डिस्कस किया था। तो अभी हम लोग क्या बनाने वाले हैं? हम लोग बनाने वाले S R latch using NAND gate and NOR gate. सबसे पहले हम लोग NAND gate का यूज़ करते हुए SR latch बनाने वाले हैं। यहाँ पर ये SR latch हम लोग क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि जो लैच हमने जो कंसिडर किया इसके जो इनपुट होते हैं वो होते हैं एस और आर, जिसकी वजह से जो लैच लैच होता है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं SR latch. तो हम लोग SR latch को दो तरीके से बना सकते हैं। SR latch को हम लोग बना सकते हैं एंड गेट का यूज़ करते हुए भी, और अगर हम लोग एंड गेट का यूज़ करते हुए SR latch बना रहे हैं, जिसको अभी हम लोग बनाएंगे, तो हम लोग बोलेंगे S R latch using AND gate. Similarly अगर हम लोग नॉर गेट का यूज़ करते हुए अगर हम लोग SR latch बना रहे हैं तो हम लोग बोलेंगे S R latch using NOR gate. तो हम लोग NAND gate और नॉर गेट दोनों गेट का यूज़ करते हुए हम लोग SR latch बना सकते हैं। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि लैच क्या होता है, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था कि लैचेस का मतलब क्या होता है और फ्लिप फ्लॉप का मतलब क्या होता है। जो लैच और जो फ्लिप फ्लॉप होते हैं वो क्या करते हैं, कांस्टेंट स्टेट को मेंटेन रखते हैं। अभी किस तरीके से मेंटेन रखते हैं उसी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। कांस्टेंट स्टेट को मेंटेन रखते हैं जब तक कि इनपुट में किसी भी तरीके का चेंज ना हो। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने क्या बनाया, यहाँ पर हम लोग अभी हम लोग बात करते हैं सबसे पहला S R latch using NAND gate. तो S R latch using NAND gate, NAND gate का यूज़ करते हुए SR latch हम लोग किस तरीके से बनाएंगे। सबसे पहले हम लोग यूज़ करेंगे दो NAND gate. <coughs> तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया एक NAND gate और यहाँ पर हमने कंसिडर किया एक NAND gate. तो यहाँ पर हमें कितने NAND gate मिल गए, हमें दो NAND gate मिल गए। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, मैं आपको जो जो बताते जा रहा हूँ आप उसको एकदम एक्यूरेटली नोट डाउन करते जाना, पिन पॉइंट करते जाना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये समझ जाते हो तो S R latch using NOR gate आपको समझना एकदम बहुत हद तक के आसान हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने दो NAND gate कंसीडर किया, एक NAND gate हमने यहाँ पर कंसीडर किया और दूसरा वाला जो NAND gate है उसको हमने यहाँ पर कंसीडर किया। यहाँ पर ये वाला जो NAND gate है इसका एक जो इनपुट हमें जो दिखाई दे रहा है वो है ये, और सिमिलरली जो दूसरा वाला जो NAND gate हमें जो दिखाई दे रहा है इसका एक जो इनपुट है उसको हमने कंसिडर किया ये वाला, ये वाला एक इनपुट जो कि ये वाले NAND gate में जा रहा है। तो ये वाले NAND gate का हमें एक इनपुट मिला जो कि ये वाली लाइन हमें शो कर रही है, और ये वाले NAND gate, NAND gate का हमें एक इनपुट मिला जो कि हमें ये वाली लाइन शो कर रही है, राइट। यहाँ पर ये वाला जो NAND gate हमें जो दिखाई दे रहा है इसका जो आउटपुट होगा वो क्या होगा, वो ये वाले NAND gate का इनपुट होगा। तो हमने कुछ इस तरीके से एक टर्मिनल ले लिया, वो जो NAND gate का जो आउटपुट है, ये जो NAND gate का हमें जो आउटपुट जो दिखाई दे रहा है वो है क्या, ये वाले दूसरे वाले NAND gate का इनपुट। सिमिलरली ये दूसरा वाला जो NAND gate हमें जो दिखाई दे रहा है इसका जो आउटपुट है वो क्या रहेगा, ये दूसरा हमें जो NAND gate जो दिखाई दे रहा है इसका जो हमें जो आउटपुट जो दिखाई दे रहा है, दूसरा जो NAND gate है उसका जो आउटपुट है वो क्या रहेगा, ये वाले NAND gate का जो आउटपुट है वो ये वाले NAND gate का क्या रहेगा, वो ये वाले NAND gate का रहेगा इनपुट। तो हमने कुछ इस तरीके से आगे लाइन ले ली। ये वाले NAND gate का हमें जो आउटपुट है जो दिखाई दे रहा है वो ये वाले NAND gate का है क्या, ये है इनपुट। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें यहाँ पर ये वाला जो NAND gate हमें जो दिखाई दे रहा है, इसका यहाँ पर हमने ये वाला जो NAND gate है, इसका हमें पहला आउटपुट मिलेगा, दूसरा आउटपुट मिलेगा, तीसरा आउटपुट मिलेगा और चौथा आउटपुट मिलेगा। तो ये जो NAND gate है, इसका ये हमने पहला आउटपुट कंसिडर किया है, जो वन है वो हमें शो कर रहा है, ये जो NAND gate है, इसका पहला वाला आउटपुट। जो टू है वो हमें शो कर रहा है, जो NAND gate है, इसका दूसरा वाला आउटपुट। ये जो थ्री है वो हमें इंडिकेट कर रहा है, ये NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट। और ये जो फोर है वो हमें इंडिकेट कर रहा है, ये NAND gate का चौथा वाला आउटपुट। सिमिलरली जो वन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है, ये वाले NAND gate का पहला वाला आउटपुट। ये जो टू है वो हमें इंडिकेट कर रहा है, ये वाले NAND gate का दूसरा वाला आउटपुट। ये जो थ्री है वो हमें इंडिकेट कर रहा है, ये NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट। और जो फोर है वो हमें इंडिकेट कर रहा है, ये NAND gate का चौथा वाला आउटपुट। मैं आपको यहाँ पर एकदम डिटेल में समझाने वाला हूँ, आप एक ही बार कॉन्सेप्ट को समझ जाना, फिर उसके बाद हम लोग कॉन्सेप्ट को cut to cut cut to cut समझते जाएँगे, क्योंकि अगर हम लोग बाद में भी अगर डिटेल में समझे तो ओवरऑल ये टाइम का वेस्ट होगा। तो इसलिए मैं आपको पहला जो कॉन्सेप्ट है इसलिए मैं आपको एकदम डिटेल में समझाता हूँ, फिर उसके बाद आप अपना आप समझते जाओगे। तो यहाँ पर ये जो वन टू थ्री फोर हमें क्या दिखाई दे रहा है, ये वाले NAND gate का आउटपुट, और ये जो वन टू थ्री फोर हमें क्या दिखाई दे रहा है, ये वाले NAND gate का आउटपुट। यहाँ पर ये वाला NAND gate और ये वाला NAND gate दोनों का जो पहला जो आउटपुट होगा वो हमें नोन होगा। <clears throat> तो ये वाला जो NAND gate है इसका जो पहला वाला जो आउटपुट है वो क्या है, वो है क्यू एन। और ये वाला जो NAND gate है इसका दूसरा वाला जो, ये वाला जो NAND gate है इसका पहला वाला जो आउटपुट है वो क्या है, वो है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। ये वाले NAND gate का पहला वाला जो आउटपुट है वो है क्यू एन, और ये वाले NAND gate का पहला वाला जो आउटपुट है वो क्या है, वो है Q N complement. I hope यहाँ तक क्या आपको समझ गया होगा, ये Q N Q N Q N complement Q N complement अभी आप कंसिडर मत करो। अब तक के हमने ये डिस्कस किया, ये NAND gate का पहला वाला जो आउटपुट है वो है Q N, just wait for a second. और सिमिलरली ये वाला जो NAND gate है इसका पहला वाला जो आउटपुट है वो क्या है, वो है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। अभी ये NAND gate का ये वाला आपको जो इनपुट जो दिखाई दे रहा है, ये जो इनपुट है उसको हमने कंसिडर किया एस कॉम्प्लीमेंट, और यहाँ पर ये वाला जो इनपुट आपको जो दिखाई दे रहा है जो कि ये वाले NAND gate का ये वाला जो इनपुट है उसको हमने कंसिडर किया आर कॉम्प्लीमेंट. तो यहाँ पर हमने इनपुट क्या कंसिडर किया, एस और आर कंसिडर किया है, जिसके वजह से ये हमने क्या बना लिया, ये हमने SR latch की सर्किट बना ली यूजिंग NAND gate. और I hope आपको समझ में आ गया होगा हम लोग SR latch क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जो इनपुट हमें जो दिखाई दे रहा है वो क्या है, वो है एस और आर. जो इनपुट है वो है एस और आर, जिसके वजह से जो लैच है इसको हम लोग बोल रहे हैं बेसिकली SR latch. हमने क्या बना दिया, हमने SR latch बना दिया NAND gate का यूज़ करते हुए। <clears throat> यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें जो SR latch है इसका भी हम लोग क्या बनाएंगे, इसका भी हम लोग ट्रूथ टेबल बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया इनपुट एस और यहाँ पर हमने कंसिडर किया इनपुट are. कौन सा इनपुट, ये वाले इनपुट एस और यहाँ पर ये वाला इनपुट are. तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया ये वाला इनपुट एस और ये वाला इनपुट are. यहाँ पर हमने आउटपुट कंसिडर किया क्यू एन प्लस वन और यहाँ पर हमने कंसिडर किया Q N plus one complement. हमें कितना आउटपुट मिल रहा है, दो आउटपुट क्यू एन और ये Q N plus one complement, जिसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया क्यू एन प्लस वन और यहाँ पर ये क्यू एन प्लस वन का कॉम्प्लीमेंट।
तो जैसे ही हमने डिस्कस किया था ट्रूथ टेबल और एक्साइटेशन टेबल में डिफरेंस क्या होता है, इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था। हम लोग ट्रूथ टेबल में क्या करते हैं, इनपुट के रेस्पेक्ट में सर्किट का जो आउटपुट होता है उसको हम लोग डिफाइन करते हैं। तो एस की वैल्यू भी ज़ीरो हो सकती है, आर की वैल्यू भी ज़ीरो हो सकती है, एस की वैल्यू ज़ीरो हो सकती है, आर की वैल्यू वन हो सकती है, एस की वैल्यू वन हो सकती है, आर की वैल्यू ज़ीरो हो सकती है, एस की वैल्यू वन हो सकती है और आर की वैल्यू भी वन हो सकती है। तो यहाँ पर हम लोग पहला वाला केस कंसिडर करते हैं जिसमें जो एस की जो वैल्यू है वो ज़ीरो रहेगी और आर की भी जो वैल्यू है वो क्या रहेगी, ज़ीरो रहेगी। तो जो एस की जो वैल्यू है वो भी है ज़ीरो और आर की वैल्यू वो भी है ज़ीरो। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, एस का कॉम्प्लीमेंट कंसिडर करना है और आर का कॉम्प्लीमेंट कंसिडर करना है। तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा वन। ये वाले टर्मिनल पे भी हमें क्या मिलेगा, वन मिलेगा। और ये वाला जो इनपुट हमें जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर भी हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर हमें मिलेगा वन। हमने क्या किया, हमें यहाँ पर बोल दिया गया कि जो एस की जो वैल्यू है वो है ज़ीरो और आर की भी जो वैल्यू है वो क्या है, वो भी है ज़ीरो। तो एस की वैल्यू भी ज़ीरो और आर की वैल्यू भी ज़ीरो है, तो एस कॉम्प्लीमेंट मिलेगा वन और आर कॉम्प्लीमेंट भी आपको मिलेगा वन। तो यहाँ पर ये वाले इनपुट पे आपको क्या मिलेगा, वन मिलेगा ये वाले NAND gate के, और ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पे भी आपको क्या मिलेगा, आपको मिलने वाला है वन। अभी आप ध्यान से समझना जो भी मैं आपको बता दे जा रहा हूँ। जैसे कि मैंने डिस्कस किया, ये जो NAND gate है इसका पहला वाला जो आउटपुट है वो क्या है, वो है क्यू एन, और ये जो NAND gate है इसका पहला वाला आउटपुट क्या है, क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। अभी यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका हम लोग दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करते हैं। ये जो NAND gate है इसका हमें दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करना है। तो दूसरा आउटपुट हम लोग कैसा फाइंड आउट करेंगे, यहाँ पर ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पे क्या आ रहा है, वन आ रहा है, और ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पे क्या आ रहा है, ये वाले इनपुट पे क्या आ रहा है, ये वाले इनपुट पे आ रहा है क्यू एन का कॉम्प्लीमेंट। में जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट आपको जो दिखाई दे रहा है, जो कि ये दूसरे वाले NAND gate का पहला वाला आउटपुट है, यहाँ पर ये जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है वो ये वाले टर्मिनल पर आएगा। तो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट ये वाले टर्मिनल पर आ रहा है और यहाँ पर हमें क्या आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है वन। तो यहाँ से आ रहा है वन और यहाँ से क्या आ रहा है, क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। और कौन सा गेट लगा हुआ है, NAND gate लगा हुआ है, तो हमें क्या मिल जाएगा, one into Q N complement और इसका भी कॉम्प्लीमेंट। तो कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंट कैंसिल हो जाएगा, अल्टीमेटली हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा क्यू एन। तो यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका दूसरा वाला हमें जो आउटपुट है जो मिला वो हमें क्या मिला, ये हमें मिला क्यू एन। अभी ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। यहाँ पर ये जो क्यू एन हमें जो मिला है वो ये वाले NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा। जब ये वाले NAND gate का हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। फिलहाल ये जो NAND gate है इसका हम लोग दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका दूसरा वाला आउटपुट क्या होने वाला है, ऑब्वियसली यहाँ पर क्यू एन कॉम्प्लीमेंट लिखा है तो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट ही होगा, मगर यहाँ पर ये क्यू एन कॉम्प्लीमेंट हमें कैसा मिला ये भी हमें पता होना चाहिए। तो यहाँ पर ये जो ये वाला जो NAND gate है इसका दूसरा वाला जो आउटपुट है इसको भी हम लोग फाइंड आउट करते हैं। तो ये NAND gate का हमें पहला वाला आउटपुट तो पता है जो कि है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। ये NAND gate का दूसरा वाला आउटपुट क्या रहेगा, जहाँ पर अभी आप देखें यहाँ पर ये क्यू एन और यहाँ पर हमने लिखा है जान दो, स्किप कर दो। यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका हमें दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर ये जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर क्या आ रहा रहेगा, ये जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर क्या आ रहा रहेगा, ये वाले इनपुट पे ये जो NAND gate है इसका पहला वाला आउटपुट आ रहा होगा जो कि है क्यू एन। तो ये जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पे क्या आ रहा है, क्यू एन आ रहा है। और जैसे कि हमने डिस्कस किया ये वाले इनपुट पे क्या आ रहा है, वन आ रहा है, तो वन इंटू क्यू एन आपको क्या मिल जाएगा, क्यू एन। और यहाँ पर not gate लगा है तो क्यू एन का कॉम्प्लीमेंट आपको मिल जाएगा। तो ये जो NAND gate है इसका दूसरा वाला जो आउटपुट आपको जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, आपको मिलेगा क्यू एन का कॉम्प्लीमेंट। अभी यहाँ पर ये जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट हमने जो कंसिडर किया है, ये जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है वो ये वाले NAND gate के इनपुट पे जाएगा। सबसे पहला यहाँ पर ये क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है क्या, ये जो NAND gate है इसका दूसरा वाला जो आउटपुट है वो है क्या, वो है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। यहाँ पर ये जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है वो ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पे जाएगा। जब ये वाले NAND gate का हम लोग कौन सा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे, तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। तो अगर हम लोग देखिए ये जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है, जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है। आपको एरो बहुत अच्छी तरीके से समझो, जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है, एरो कुछ इस तरीके से जा रही है। इसका मतलब यहाँ पर ये जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है वो ये NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा। जब ये NAND gate का हम लोग कौन सा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे, तीसरा वाला आउटपुट हम लोग फाइंड आउट करेंगे। तो फाइंड आउट कर लेते हैं NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट। तो यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट और यहाँ पर क्या आ रहा है वन। तो हमें क्या मिल जाएगा, one into Q N complement और उसका भी कॉम्प्लीमेंट, क्योंकि यहाँ पर ये NAND gate लगा है तो कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंट कैंसिल हो जाएगा, हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा क्यू एन। तो यहाँ पर ये जो NAND gate हमें जो दिखाई दे रहा है इसका जो तीसरा वाला आउटपुट हमें क्या मिला, ये जो NAND gate है इसका तीसरा वाला आउटपुट हमें जो मिला वो हमें मिला क्यू एन। अब ध्यान से सुनना, ये जो क्यू एन है वो ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पर जाएगा। जब ये वाले NAND gate का हम लोग चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे, इसलिए जो एरो है वो कुछ इस तरीके से ओरिजिनेट हो रही है। फिलहाल ये जो NAND gate है इसका हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये NAND gate का अगर हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करें तो ये NAND gate के ये वाले इनपुट पर क्या आएगा, ये वाले इनपुट पर आएगा क्यू एन, जैसे कि हमने डिस्कस किया था क्यू एन। ये वाले इनपुट पर क्या आ रहा है, क्यू एन आ रहा है। तो ये वाले इनपुट पर आ रहा है क्यू एन और यहाँ पर आ रहा है वन, तो वन इंटू क्यू एन हमें मिल जाएगा क्यू एन और यहाँ पर हमें लेना होगा कॉम्प्लीमेंट क्यू एन का, तो हमें क्या मिल जाएगा क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। तो जो NAND gate है इसका तीसरा जो आउटपुट हमें क्या मिल रहा है, ये जो NAND gate है इसका तीसरा आउटपुट हमें मिला क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। अभी यहाँ पर ये जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट हमें जो दिखाई दे रहा है वो ये वाले NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा। जब ये वाले NAND gate का हम लोग चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें जैसे ही हमें स्टेट रिपीट होते हुए दिखाई दे, स्टेट रिपीट होते हुए दिखाई दे, इसका मतलब अगर आउटपुट अगर हमें रिपीट होते हुए दिखाई दे, यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें Q N Q N complement Q N Q N complement Q N Q N complement, तो यहाँ पर हमें क्या दिखाई दे रहा है, जो आउटपुट है वो हमें रिपीट होते हुए दिखाई दे रहा है। या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हो अगर प्रेजेंट स्टेट और नेक्स्ट स्टेट अगर सेम मिल रही है तो आपको वहाँ पर रुक जाना चाहिए। यहाँ पर ये नेक्स्ट स्टेट, आप कोई ये वाली हम लोग स्टेट कंसिडर कर रहे हैं, स्टेट का मतलब क्या होता है, बेसिकली आउटपुट। तो यहाँ पर ये जो स्टेट हमने जो कंसिडर किया ये नेक, ये हमारी नेक्स्ट स्टेट है और ये प्रेजेंट स्टेट है। फिर ये वाली नेक्स्ट स्टेट होगी और ये वाली प्रेजेंट स्टेट होगी। अगर आपको इतना नहीं समझ रहा है, सिंपल वर्ड में आपको बोलूँ, यहाँ पर आपको जो आउटपुट है वो आपको सेम दिखाई दे रहा है, आउटपुट रिपीट होते जा रहा है। पहले आपको मिला Q N Q N complement Q N Q N complement Q N Q N complement. तो यहाँ पर जो आउटपुट है वो हो रहा है क्या है, जो आउटपुट है वो रिपीट होते जा रहा है, बस आपको रुक जाना है।
तो यहाँ पर जो आउटपुट है वो रिपीट होते जा रहा है और यहाँ पर बहुत हद तक क्लियर है, जैसे कि हमने थोड़े टाइम पहले डिस्कस किया था। जो लैच होता है वो करता है क्या है, जैसे कि हमने थोड़े टाइम पहले डिस्कस किया था, जो लैच होता है वो कांस्टेंट आउटपुट को क्या करता है, मेंटेन करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कांस्टेंट आउटपुट हमें मेंटेन होता हुआ दिखाई दे रहा है। या फिर सिंपल वर्ड में आप ऐसा बोल सकते हो कि जो लैच होता है वो बाइनरी डिजिट को स्टोर करता है। किस तरीके से स्टोर करता है आगे आपको पता चलेगा, मगर यहाँ से आपको बहुत हद तक क्लियर है कि जो लैच है वो कांस्टेंट स्टेट को क्या कर रहा है, मेंटेन कर रहा है। तो यहाँ पर हमें जो स्टेट है वो हमें कांस्टेंट मिल रही है, बस यहाँ पर हमें रुक जाना है। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो कांस्टेंट स्टेट जो हमें जो मिल रही है, जो स्टेट होती है इसको हम लोग बोलते हैं होल्ड स्टेट, या फिर आप बोल सकते हो सिंपल वर्ड में होल्ड कंडीशन। आपको आउटपुट में क्या मिल रहा है, आपको आउटपुट में मिल रहा है क्यू एन मिल रहा है और आपको मिल रहा है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, यहाँ पर हमने लिख दिया क्यू एन और यहाँ पर हमने लिख दिया क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। और यहाँ पर हमें कौन सी स्टेट दिखाई दे रही है, यहाँ पर होल्ड स्टेट दिखाई दे रही है। तो एक बार मैं समराइज़ करूँ, जब एस की वैल्यू ज़ीरो होती है, आर की वैल्यू ज़ीरो होती है, जब एस की वैल्यू ज़ीरो होती है, आर की वैल्यू ज़ीरो होती है, एस कॉम्प्लीमेंट होता है वन, आर कॉम्प्लीमेंट होता है वन। और ये जो SR latch होता है, NAND gate, S R latch जो होता है जिसको हम लोग बनाते हैं NAND gate का यूज़ करते हुए, ये SR latch का जो आउटपुट हमें जो मिलता है वो कांस्टेंट मिलता है। और ये जो कंडीशन होती है इसको हम लोग बोलते हैं होल्ड कंडीशन, या फिर बोल सकते हैं होल्ड स्टेट, होल्ड स्टेट या फिर बोल सकते हैं होल्ड कंडीशन। ये पहली वाली कंडीशन थी, इसलिए मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ, बाद में हम लोग कट टू कट समझते जाएंगे। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें होल्ड स्टेट या फिर होल्ड कंडीशन का मतलब क्या होता है, इन SR latch जब when hold condition या होल्ड स्टेट या फिर बोल सकते हैं hold condition in S R latch, when value of S is equal to zero, जब एस की वैल्यू ज़ीरो होती है और आर की वैल्यू ज़ीरो होती है, then one input of first NAND gate will one. पहला वाला जो NAND gate है इसका जो एक इनपुट है वो क्या रहेगा, वन रहेगा, जैसे कि हमने थोड़े टाइम पहले डिस्कस किया था। One input of second NAND gate will also be one, और दूसरा वाला जो NAND gate है उसका भी जो एक इनपुट है वो क्या रहेगा, वन रहेगा, जैसे कि हमने यहाँ पर डिस्कस किया था। ये जो NAND gate है इसका ये वाला इनपुट हमें क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, जब एस की वैल्यू ज़ीरो होती है, आर की वैल्यू ज़ीरो होती है, तो एक जो इनपुट होता है पहले वाले NAND gate का वो वन रहता है, और एक जो इनपुट होता है दूसरे वाले NAND gate का वो भी वन रहता है, जिसके वजह से जो आउटपुट होता है वो हमें सेम मिलता है, जिसके वजह से जो आउटपुट है वो सेम रहेगा, या फिर बोल सकते हैं जो करंट स्टेट होती है वो सेम होती है लास्ट स्टेट के कंपैरिजन में। तो जो करंट स्टेट होती है, current state will remain same as that of last state. तो जो करंट स्टेट होती है वो सेम होती है लास्ट स्टेट के कंपैरिजन में। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, जैसे कि हमने डिस्कस किया, due to which output will remain same, आप अपने हिसाब से बोल सकते हो, और can say current state will remain same as last state, या फिर बोल सकते हैं जो करंट स्टेट होगी वो रिपीट करने लगेंगी, किसको, लास्ट स्टेट को रिपीट करने लगेंगी। तो आप अपने हिसाब से स्टेटमेंट बना के लिख सकते हो, मगर इतना है कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। और ये जो कंडीशन होती है इसको हम लोग कौन सी कंडीशन बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं होल्ड कंडीशन, या फिर बोल सकते हैं hold state in S R latch. तो हमने क्या डिस्कस किया, यहाँ पर हम लोग ये पहले कौन, ये जो पहला जो हमने जो कंडीशन कंसिडर करी है होल्ड स्टेट, इसको हम लोग डिटेल में समझ रहे हैं ताकि बाद की कंडीशन हम लोग फटफट फटफट समझते जाए। तो हमने ये डिस्कस किया जब एस की वैल्यू ज़ीरो होती है, आर की वैल्यू ज़ीरो होती है, तो एस कॉम्प्लीमेंट वन होता है, आर कॉम्प्लीमेंट वन होता है, NAND gate का एक इनपुट वन होता है और ये दूसरे वाले NAND gate का भी एक जो इनपुट होता है वन होता है और जो आउटपुट होता है वो हमें रिपीट होता हुआ दिखाई देता है। और ये जो स्टेट होती है इसको हम लोग बोलते हैं होल्ड स्टेट। होल्ड स्टेट में आप नोट डाउन कर लो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। होल्ड स्टेट में जो प्रेजेंट स्टेट होती है और जो नेक्स्ट स्टेट होती है वो सेम होती है। होल्ड स्टेट या फिर बोल सकते हैं होल्ड कंडीशन, आपको जो अच्छा लगे वो बोलो। होल्ड कंडीशन में जो नेक्स्ट स्टेट और जो प्रेजेंट स्टेट होती है वो सेम रहती है। Present state and next state will remain same in case of hold condition. Similarly दूसरा केस कंसीडर कर लेते हैं जब एस की वैल्यू ज़ीरो रहेगी और आर की वैल्यू वन रहेगी। ना यहाँ पर ये जो लैच है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया, जो लैच है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया। एस की वैल्यू क्या है, एस की जो वैल्यू है वो है ज़ीरो और आर की जो वैल्यू है वो क्या है, वो है वन। एस की वैल्यू ज़ीरो होती है, ज़ीरो का कॉम्प्लीमेंट हमें मिल जाएगा वन और आर की वैल्यू क्या है वन, तो आर का कॉम्प्लीमेंट यहाँ पर क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पर हमने क्या बना लिया, हमने SR latch बना दिया NAND gate का यूज़ करते हुए। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें इनिशियली जो पहला वाला जो आउटपुट होगा ये वाले NAND gate का वो दिया होगा जो कि होगा क्यू एन, और ये दूसरा वाला जो NAND gate है इसका भी हमें आउटपुट दिया होगा जो कि है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट, राइट। तो यहाँ पर ये वाला जो NAND gate है इसका दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे, ये NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे, ये NAND gate का चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। सिमिलरली ये NAND gate का दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे, NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे और ये जो NAND gate है इसका हम लोग चौथा वाला आउटपुट भी फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले जो NAND gate है इसका हम लोग दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो NAND gate है, ये NAND gate के ये वाले इनपुट पे क्या आ रहा है, ये वाले इनपुट पे आ रहा है वन, और ये वाले इनपुट पे क्या आएगा क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें ये वाले इनपुट पे क्या आएगा क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। ये जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट आपको जो दिखाई दे रहा है, जो कि ये वाले नैंड का, ये वाले NAND gate का पहला वाला आउटपुट है, ये जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट होगा वो ये वाले टर्मिनल के थ्रू कुछ इस तरीके से आएगा, ये वाले टर्मिनल के थ्रू, और ये वाले टर्मिनल पर क्या आएगा क्यू एन कॉम्प्लीमेंट, और ये वाले टर्मिनल पर क्या आ रहा है वन आ रहा है। तो हमें क्या मिल जाएगा one into Q N complement और इसका भी कॉम्प्लीमेंट तो हम लोग लगा देंगे बाहर। कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंट कैंसिल हो जाएगा, हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा क्यू एन। तो जो NAND gate है इसका दूसरा वाला आउटपुट हमें क्या मिला, ये जो NAND gate है इसका दूसरा वाला आउटपुट हमें मिला क्यू एन। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें ये जो क्यू एन है वो ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पर रहेगा। जब हम लोग ये वाले NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट हम लोग फाइंड आउट करेंगे, मैं आपको बताऊंगा ये कॉन्सेप्ट फिर से। फिलहाल ये जो NAND gate है इसका हम लोग दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर रहे कर लेते हैं। ऑलरेडी जो NAND gate है इसका हमें पहला वाला आउटपुट पता है जो कि है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें जो NAND gate है इसका हमें दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर ये जो NAND gate है इसके ये वाले टर्मिनल पर क्या आएगा, ये वाले टर्मिनल पर आएगा क्यू एन, क्यू एन। आप अगर देखो ये जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है, एरो कुछ इस तरीके से जा रही है। ये जो क्यू एन है वो ये वाले NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा। जब ये वाले NAND gate का हम लोग दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे।
तो यहाँ पर ये जो NAND gate है, इसके ये वाले इनपुट पे क्या आ रहा है? ये वाले इनपुट पे आ रहा है क्यू एन और ये वाले इनपुट पे क्या आ रहा है? ज़ीरो तो क्यू एन इंटू ज़ीरो हमें क्या मिल जाएगा? हमें मिल जाएगा ज़ीरो और यहाँ पर ये कॉम्प्लीमेंट लगा है, इसका मतलब ज़ीरो का कॉम्प्लीमेंट लेना है। तो जो NAND gate है, इसका हमें दूसरा वाला आउटपुट क्या मिलेगा? NAND gate का दूसरा वाला आउटपुट हमें मिलेगा वन। तो ये जो NAND gate है, इसका जो दूसरा वाला आउटपुट हमें जो मिला, जो कि है वन, वो ये जो आउटपुट है, वो ये वाले NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा, जब ये वाले NAND gate का हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। तो ये जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है, आप एरो को ध्यान से नोट करो तो जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है। फिलहाल ये जो NAND gate है, इसका हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करते हैं, जैसे कि हमने डिस्कस किया था ये NAND gate का जब हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो ये NAND gate का ये वाला इनपुट क्या रहेगा, ये वाला जो इनपुट है वो वन रहेगा। तो यहाँ से आ रहा है वन और यहाँ से भी आ रहा है वन, तो वन और वन हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा वन और उसका कॉम्प्लीमेंट ले लेंगे, हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पर ये not gate लगा है। तो जो NAND gate है इसका तीसरा वाला जो आउटपुट होगा वो हमें क्या मिलेगा, हमें मिल जाएगा ज़ीरो। यहाँ पर ये जो ज़ीरो जो दिखाई दे रहा है वो ये NAND gate के ये वाले इनपुट पर रहेगा। जब ये NAND gate का हम लोग चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो एरो कुछ इस तरीके से जा रही है, एरो कुछ इस तरीके से जा रही है। फिलहाल ये जो NAND gate है इसका हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करने के लिए ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पर क्या होगा, क्यू एन होगा, जैसे कि हमने डिस्कस किया था। एरो कुछ इस तरीके से जा रही है। तो ये जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर क्या होगा, क्यू एन। तो यहाँ से आ रहा है क्यू एन और यहाँ से क्या आ रहा है ज़ीरो। यहाँ से क्यू एन आ रहा है, ये वाले टर्मिनल से आ रहा है क्यू एन और ये वाले टर्मिनल से क्या आ रहा है zero. Q N into zero हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा ज़ीरो। ज़ीरो का कॉम्प्लीमेंट लेंगे, हमें क्या मिल जाएगा वन। तो जो NAND gate है इसका तीसरा वाला जो आउटपुट हमें जो मिलेगा वो हमें क्या मिलेगा, हमें मिल जाएगा वन। सिमिलरली यहाँ पर ये जो वन हमें जो दिखाई दे रहा है वो ये वाले NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा। जब ये NAND gate का हम लोग चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका हम लोग चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करें तो NAND gate के ये वाले इनपुट पर क्या रहेगा, ये वाले इनपुट पर रहेगा वन। तो वन इंटू वन हमें क्या मिल जाएगा, वन इंटू वन हमें क्या मिल जाएगा वन, और उसका हम लोग कॉम्प्लीमेंट ले लेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा ज़ीरो। तो जो NAND gate है इसका चौथा वाला आउटपुट हमें क्या मिल रहा है, NAND gate का चौथा वाला आउटपुट हमें जो मिल रहा है वो हमें मिल रहा है ज़ीरो। सिमिलरली ये वाला जो NAND gate है इसका चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो NAND gate का चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करने के लिए जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर क्या आएगा, इसके ये वाले इनपुट पर आएगा वन। जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है। जैसे कि हमने थोड़े टाइम पहले अभी डिस्कस किया था, जब ये NAND gate का हम लोग चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो ये NAND gate का ये वाला इनपुट क्या रहेगा, ये ज़ीरो रहेगा, जो कि ये वाले NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट है। तो यहाँ से क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है, और यहाँ से भी क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। तो ज़ीरो इंटू ज़ीरो हमें क्या मिल जाएगा, ज़ीरो एंड ऑपरेशन। और यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट लगा हुआ है तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा वन। तो ये जो NAND gate का चौथा वाला जो आउटपुट हमें जो मिला, हमें क्या मिला, हमें मिल गया वन। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें ज़ीरो वन हमें यहाँ पर भी मिला और ज़ीरो वन यहाँ पर भी हमें मिला। तो जो स्टेट है वो हमें रिपीट होते हुए दिखाई दे रही है, इसका मतलब बस हमें कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर ही रुक जाना है। तो मैं आपको बता दूँ ये हमने कैसा ऑब्टेन किया, मैं आपको समराइज़ कर दूँ। यहाँ पर ये जो क्यू एन, ये क्यू एन और जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट था वो पहले से अवेलेबल था, जैसे कि हमने डिस्कस किया था।
यहाँ पर ये जो NAND, यहाँ पर ये वाला जो NAND gate है, ये जो NAND gate है, इसका जब हम लोग दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो ये जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर क्या रहेगा, ये वाले इनपुट पर क्या रहेगा, क्यू एन रहेगा, जिसकी वजह से जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है जो कि शो कर रही है दूसरे वाले आउटपुट को ये वाले NAND gate के। सिमिलरली ये वाला जो NAND gate है इसका जब हम लोग दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो ये NAND gate का ये वाला इनपुट क्या रहेगा, ये वाला जो इनपुट रहेगा वो रहेगा क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ पर ये क्यू एन कॉम्प्लीमेंट हमें दिखाई दे रहा है। क्यू एन कॉम्प्लीमेंट से जो एरो है कुछ इस तरीके से जा रही है, ये इंडिकेट कर रही है कि जो NAND gate है इसका जो दूसरा वाला जो आउटपुट है इसको फाइंड आउट करने के लिए जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर क्या रहेगा, क्यू एन कॉम्प्लीमेंट रहेगा। आप एरो को ध्यान से समझो। सिमिलरली यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका अगर हमें तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करना है तो जो NAND gate है इसका ये वाला इनपुट क्या रहेगा, ये वाला जो इनपुट है वो रहेगा वन, जैसे कि हमने यहाँ पर शो किया, ये वाला रहेगा वन। सिमिलरली यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका जब हम लोग चौथा वाला आउटपुट, यहाँ पर हमें क्या मिल गया, ये हमें मिल गया वन, और यहाँ पर ये जो वन है, ये जो वन है वो कहाँ पर जाएगा, ये जो वन है वो ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पर जाएगा जब ये वाले NAND gate का हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। एकदम सिंपल वर्ड में आपको बोलूँ, यहाँ पर आप कंफ्यूज हो रहे रहेंगे, और क्यू एन और जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है वो ऑलरेडी हमें दिया हुआ है, वो हमें ऑलरेडी दिया हुआ है। तो यहाँ पर जब ये वाला जो NAND gate है इसका जब हम लोग दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो ये NAND gate का ये वाला इनपुट क्या रहेगा, क्यू वन क्यू एन रहेगा। सिमिलरली यहाँ पर ये जो NAND gate है जब इसका हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो जो NAND gate है इसका ये वाला इनपुट क्या रहेगा, ये वाला जो इनपुट है वो रहेगा क्यू एन। सिमिलरली ये जो NAND gate है एंड सो ऑन जो प्रोसेस होगा वो चलते जाएगा। मैं क्या बोल रहा हूँ आपको यहाँ पर समझा, I expect कि आपको कॉन्सेप्ट समझ गया होगा, एकदम सिंपल सा है। यहाँ पर ये जो एरो है, just wait for a second, ये जो एरो आप इसको ध्यान से नोटिस करो। आपको यहाँ पर, आपको मैं नेक्स्ट कंडीशन में समझाता हूँ, ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा। ये कॉन्सेप्ट बहुत आसान सा आपको क्लियर हो जाएगा, मैं आपको नेक्स्ट कंडीशन में बताता हूँ। तो यहाँ पर आपको क्या मिल गया, यहाँ पर आपको मिल गया ज़ीरो और यहाँ पर आपको क्या मिल गया, आपको वन और ज़ीरो और वन। तो जो स्टेट है वो क्या होते जा रही है, जो स्टेट है वो रिपीट होते जा रही है, स्टेट रिपीट होते जा रही है, बस हमें यहीं रुक जाना। और अगर हम लोग आउटपुट देखें, आउटपुट हमें क्या मिल रहा है, जो क्यू एन हमें जो मिल रहा है वो हमें मिल रहा है ज़ीरो और क्यू एन कॉम्प्लीमेंट हमें क्या मिल रहा है, हमें मिल रहा है वन। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें जब एस की वैल्यू ज़ीरो होती है और आर की वैल्यू वन होती है तो क्यू एन हमें मिलता है ज़ीरो और क्यू एन कॉम्प्लीमेंट हमें क्या मिलता है, हमें मिलता है वन। तो यहाँ पर ये जो कंडीशन हमें जो दिखाई दे रही है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं रिसेट कंडीशन। तो रिसेट कंडीशन में क्या होता है, जब एस की वैल्यू ज़ीरो और आर की वैल्यू वन हो तो जो कंडीशन होती है उसको हम लोग बोलते हैं रिसेट कंडीशन। तो आपको क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाएंगे, क्वेश्चन इस तरीके से फ्रेम किए जाएंगे, जब एस की वैल्यू ज़ीरो और आर की वैल्यू ज़ीरो तो कौन सी कंडीशन होती है, कौन सी स्टेट होती है, S R latch flip flop using NAND gate में होल्ड स्टेट होती है। जब एस की वैल्यू ज़ीरो और आर की वैल्यू वन हो तो कौन सी कंडीशन होती है S R latch flip flop में, I mean S R latch using NAND gate में रिसेट कंडीशन होती है। सिमिलरली हम लोग तीसरी वाली कंडीशन देख लेते हैं, जब एस की वैल्यू क्या रहेंगी, वन रहेंगी और आर की जो वैल्यू है वो क्या रहेंगी, ज़ीरो रहेगी। तो जब एस की वैल्यू वन रहेंगी और आर की वैल्यू ज़ीरो रहेंगी तो देखते हैं हमें कौन सी कंडीशन मिलेगी।
तो हमने यहाँ पर same NAND gate consider I mean हमने यहाँ पर S R latch using NAND gate हमने कंसिडर किया है। एस की जो वैल्यू हमें जो दिखाई दे रही है वो क्या है, वो है वन और आर की जो वैल्यू हमें जो दिखाई दे रही है वो क्या है, वो है ज़ीरो। एस की वैल्यू वन हमें दिखाई दे रही है, आर की वैल्यू ज़ीरो दिखाई दे रही है तो एस का कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा ज़ीरो, are का भी कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, हमें क्या मिल जाएगा वन। तो यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका पहला वाला जो आउटपुट होगा वो ऑलरेडी डिफाइन होगा जो कि है क्यू एन, और ये वाला जो NAND gate है इसका पहला वाला जो आउटपुट है वो भी ऑलरेडी डिफाइन है जो कि है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट, राइट। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने क्या बना लिया, SR latch बना दिया NAND gate का यूज़ करते हुए। तो सबसे पहला यहाँ पर अगर हम लोग देखें वन टू थ्री फोर हमने कंसिडर किया है। ये जो वन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है, जो वन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है ये जो NAND gate है इसका पहला वाला आउटपुट, ये जो टू है वो हमें इंडिकेट कर रहा है NAND gate का दूसरा वाला आउटपुट, ये जो थ्री है वो हमें इंडिकेट कर रहा है NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट, वो फोर है वो हमें इंडिकेट कर रहा है NAND gate का चौथा वाला आउटपुट। सिमिलरली यहाँ पर ये जो वन है वो इंडिकेट कर रहा है NAND gate का पहला वाला आउटपुट जो कि क्यू एन कॉम्प्लीमेंट, और जो टू है वो इंडिकेट कर रहा है NAND gate का दूसरा वाला आउटपुट, थ्री तीसरा वाला आउटपुट, और जो फोर है वो हमें इंडिकेट कर रहा है NAND gate का चौथा वाला आउटपुट। अभी यहाँ पर आप ध्यान से समझना, आप यहाँ पर मैंने एरो भी प्रॉपरली डिज़ाइन किया हूँ जिसकी वजह से आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो क्यू एन और जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है वो ऑलरेडी अवेलेबल है। ये जो NAND gate का जो आउटपुट है पहला वाला जो कि क्यू एन कॉम्प्लीमेंट वो ऑलरेडी अवेलेबल है, और ये NAND gate का पहला वाला जो आउटपुट है क्यू एन ये भी ऑलरेडी अवेलेबल है, मगर यहाँ पर ये वन क्यू एन, ये जो one Q N complement one zero और ये वन ज़ीरो हमने जो कंसिडर किया है, एज्यूम कर लो कि ये ऐसा कुछ भी नहीं है, हमें कुछ इस तरीके से सर्किट बनाई दी गई है। और यहाँ पर जो ये वाला जो NAND gate है इसका पहला आउटपुट क्यू एन और ये NAND gate का पहला वाला आउटपुट जो है वो है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। अब देखना ध्यान से, यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका हमें क्या फाइंड आउट करना है, दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करना है। तो ये NAND gate का अगर हम लोग दूसरा वाला अगर आउटपुट फाइंड आउट करें तो जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पे क्या आना चाहिए, ये वाले इनपुट पे आना चाहिए ये, ये जो NAND gate है इसका पहला वाला आउटपुट जो कि है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। तो आप देख सकते हो कि जो एरो किस तरीके से जा रही है, जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है। एरो हमें ये इंडिकेट कर रही है जो NAND gate का जो दूसरा वाला जो आउटपुट है इसको फाइंड आउट करने के लिए ये NAND gate के ये वाले इनपुट पर क्या रहना चाहिए, ये वाले इनपुट पर रहना चाहिए क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। तो ये जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर क्या आ गया, क्यू एन कॉम्प्लीमेंट गया, और ये वाले इनपुट पर क्या आ गया, जीरो गया। तो zero into Q N complement हमें क्या मिल जाएगा, ज़ीरो, और उसका हम लोग कॉम्प्लीमेंट ले लेंगे क्योंकि NAND gate है तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा वन। तो ये जो NAND gate है इसका दूसरा वाला जो आउटपुट हमें जो मिला वो हमें क्या मिला, वो हमें मिला वन। सिमिलरली यहाँ पर हमने जो वन जो कंसिडर किया है, यहाँ पर ये जो वन जो दिखाई दे रहा है, ये जो वन है वो ये वाले NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा। जब ये NAND gate का हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है, आप ध्यान से देखो, जो एरो है कुछ इस तरीके से जा रही है, आप कर्सर नोटिस करो, एरो कुछ इस तरीके से जा रही है जो कि थ्री को शो कर रही है। ये एरो आपको ये इंडिकेट कर रही है, जब ये वाले NAND gate का आप तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करोगे तो जो NAND gate है इसका इनपुट क्या रहेगा, ये जो NAND gate है इसका इनपुट रहेगा वन।
सिमिलरली यहाँ पर ये जो हमने जो NAND gate जो कंसिडर किया है, ये जो NAND gate हमने जो कंसिडर किया है, इसका हमें दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करना है। ये जो NAND gate है, इसका हमें दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर ये जो NAND gate है, इसका दूसरा आउटपुट फाइंड आउट करने के लिए ये जो NAND gate है, इसके ये वाले इनपुट पर क्या आएगा? क्यू एन आएगा। क्यू क्यू एन आएगा। आप एरो को केयरफुली नोटिस करो, एरो को केयरफुली नोटिस करो। यहाँ पर ये जो NAND gate है, इसका पहला वाला जो आउटपुट है, जो कि है क्यू एन, वो ये वाले NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा। जब ये NAND gate का हम लोग दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। आप एरो के हेल्प से समझ सकते हो। तो यहाँ पर क्या आएगा? यहाँ पर आएगा क्यू एन और यहाँ पर क्या आएगा? One. Q N into one हमें क्या मिल जाएगा? हमें मिल जाएगा वन और उसका just wait for a second और उसका कॉम्प्लीमेंट यहाँ यहाँ से क्या आ रहा है? Just wait for a second, यहाँ से क्या आ रहा है? यहाँ से आ रहा है क्यू एन, जैसे कि हमने डिस्कस किया। एरो कुछ इस तरीके से जा रही है, तो यहाँ से क्या आ रहा है? क्यू एन आ रहा है और यहाँ से क्या आ रहा है? यहाँ से आ रहा है वन। और उसका जब आप NAND ऑपरेशन परफॉर्म करोगे तो ये जो NAND gate है उसका दूसरा वाला आउटपुट क्या मिलेगा? क्यू एन कॉम्प्लीमेंट मिलेगा। यहाँ पर ये जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट हमने जो कंसिडर किया है, ये जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है वो ये NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा। जब ये NAND gate का हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो आप देख सकते हो कि एरो कुछ इस तरीके से जा रही है। तो यहाँ पर ये जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पे क्या आएगा? क्यू एन कॉम्प्लीमेंट आएगा और ये वाले इनपुट पे क्या आएगा? ज़ीरो आएगा। तो zero into Q N complement आपको क्या मिल जाएगा? ज़ीरो। और उसका भी आप कॉम्प्लीमेंट ले लोगे तो आपको क्या मिल जाएगा? वन। तो ये जो NAND gate का तीसरा वाला जो आउटपुट आपको जो मिला वो आपको क्या मिला? वन मिला। सिमिलरली यहाँ पर ये जो वन आपको जो दिखाई दे रहा है, जो कि ये NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट है, ये जो वन जो दिखाई दे रहा है वो ये NAND gate के ये वाले इनपुट में जाएगा। जब ये NAND gate का हम लोग कौन सा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे? चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। तो जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है, राइट। तो यहाँ पर अभी ये जो NAND gate है इसका चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट में क्या जा रहा है? आई I guess हमने तीसरा वाला output find out find out नहीं किया ये वाले NAND gate का। तो ये NAND gate का अगर हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करें तो ये NAND gate के तीसरे वाला आउटपुट फाइंड आउट करने के लिए NAND gate के ये वाले इनपुट पे क्या जाना चाहिए? वन जाना चाहिए। आप देख सकते हो एरो कुछ इस तरीके से जा रहा है। तो यहाँ पर ये वाला जो NAND gate है इससे जा रहा है वन और यहाँ से क्या जा रहा है? यहाँ से जा रहा है ज़ीरो। तो वन इंटू ज़ीरो आपको क्या मिल जाएगा? आप NAND ऑपरेशन परफॉर्म करोगे, यहाँ से आपको क्या मिल रहा है? यहाँ से आपको मिल रहा है वन और यहाँ से आपको क्या मिल रहा है? ज़ीरो। वन और ज़ीरो का NAND ऑपरेशन परफॉर्म करोगे तो आपको क्या मिलेगा? ज़ीरो। तो ये NAND gate का तीसरा वाला जो आउटपुट आपको जो मिलेगा वो आपको मिलेगा ज़ीरो। सिमिलरली ये जो NAND gate है इसका तीसरा वाला आउटपुट आपको जो मिला जो कि है ज़ीरो, यहाँ पर ये जो ज़ीरो है वो ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पे जाएगा। जब ये वाले NAND gate का हम लोग चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे तो ये NAND gate का चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो यहाँ से क्या जा रहा है? ज़ीरो। और यहाँ से भी क्या जा रहा है? ज़ीरो। ज़ीरो ज़ीरो आपको क्या मिल जाएगा? ज़ीरो। और यहाँ पर आपको कॉम्प्लीमेंट लेना है तो आपको क्या मिल जाएगा? वन। या फिर ज़ीरो और ज़ीरो का NAND ऑपरेशन परफॉर्म करो तो रिजल्ट आपको क्या मिलेगा? रिजल्ट आपको मिल जाएगा वन। तो यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका चौथा वाला आउटपुट आपको क्या मिला? आपको मिला वन।
सिमिलरली ये जो NAND gate का चौथा वाला आपको जो आउटपुट मिला जो कि है वन, वो ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पे जाएगा जब ये NAND gate का हम लोग पांचवा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। फिलहाल ये NAND gate का हम लोग चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो जो NAND gate का चौथा वाला जो आउटपुट है उसको फाइंड आउट करने के लिए ये जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पे क्या जाएगा, वन जाएगा। आप एरो को देखो ध्यान से, कुछ इस तरीके से जाएगा, एरो कुछ इस तरीके से जा रही है, एरो कुछ इस तरीके से जा रही है। तो यहाँ पर ये जो एरो जो आपको जो दिखाई दे रही है वो कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है, कर्सर आप ध्यान से नोटिस करो। ये जो एरो जो जा रही है वो आपको कैसे दिखाई दे रही है, ये जो एरो है वो स्टार्ट हो रही है। ये जो NAND gate का ये वाला जो आउटपुट है, तीसरा वाला आउटपुट जो कि वन यहाँ से स्टार्ट हो रही है और कहाँ पर एंड हो रही है, ये जो NAND gate है इसका जो चौथा वाला जो आउटपुट है वहाँ पर आके एंड हो रही है। तो इसका मतलब ये है कि अगर हम लोग ये NAND gate का चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर रहे हैं तो ये NAND gate का ये वाला इनपुट क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें यहाँ पर आ रहा है वन और यहाँ पर भी आ रहा है वन और उसका नैंड ऑपरेशन परफॉर्म करो, वन इंटू वन आपको क्या मिल जाएगा, वन। और यहाँ पर आपको कॉम्प्लीमेंट दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ज़ीरो। तो ये जो NAND gate है इसका चौथा वाला आउटपुट आपको क्या मिलेगा, NAND gate का चौथा वाला आउटपुट आपको जो मिलेगा वो आपको क्या मिलेगा, ज़ीरो। बस यहाँ पर आपको रुक जाना है क्योंकि यहाँ पर जो स्टेट है वो हमें रिपीट होते हुए दिखाई दे रही है। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें यहाँ पर ये वन ज़ीरो और यहाँ पर भी वन ज़ीरो हमें जो स्टेट है वो क्या रिपीट होते हुए दिखाई दे रही है, स्टेट रिपीट होते हुए दिखाई दे रही है। हमें यहाँ पर रुक जाना और यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें आउटपुट में हमें क्या मिला, क्यू एन हमें मिला वन और क्यू एन कॉम्प्लीमेंट हमें क्या मिला, ज़ीरो मिला, जब एस की वैल्यू वन होती है और आर की वैल्यू ज़ीरो होती है। तो जब एस की वैल्यू वन होती है, जब एस की वैल्यू वन जब एस की वैल्यू वन होती है और आर की वैल्यू ज़ीरो होती है तो क्यू एन आपको क्या मिलता है, वन मिलता है और क्यू एन प्लस वन का कॉम्प्लीमेंट आपको क्या मिलता है, ज़ीरो मिलता है। और ये जो कंडीशन होती है, कंडीशन को हम लोग बेसिकली बोलते हैं सेट कंडीशन। तो सेट कंडीशन में क्या होता है, जब एस की वैल्यू वन होती है और आर की वैल्यू ज़ीरो होती है तो क्यू एन हमें मिलता है वन और क्यू एन प्लस वन का कॉम्प्लीमेंट हमें मिलता है ज़ीरो और इसी को ही हम लोग बोलते हैं सेट कंडीशन। तो सेट कंडीशन में क्या होगा, when S is equal to one R is equal to zero, तो जो कंडीशन होती है उसको हम लोग बोलते हैं सेट कंडीशन। आप इसको एक और एक तरीके से मेमोराइज कर सकते हो। आर की वैल्यू वन है इसका मतलब रिसेट कंडीशन, एस की वैल्यू वन है इसका मतलब क्या, सेट कंडीशन, that's it. आप इसको ईजिली मेमोराइज कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने तीन कंडीशन के बारे में डिस्कस कर ली, जिसमें से पहली थी होल्ड कंडीशन, दूसरी रिसेट कंडीशन, तीसरी सेट कंडीशन। चौथी वाली जो कंडीशन है बहुत इंटरेस्टिंग कंडीशन है, इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं प्रोहिबिटेड कंडीशन। आप इसको इनवैलिड कंडीशन भी बोल सकते हो, आप इसको इनडिटर्मिनेंट कंडीशन भी बोल सकते हो। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें ये कंडीशन में होगा क्या, सबसे पहला जो एस की जो वैल्यू है वो वन रहेगी, एस की जो वैल्यू है वो वन रहेगी और आर की भी जो वैल्यू है क्या रहेगी, वो रहेगी वन। जब एस की वैल्यू वन होती है और आर की वैल्यू वन होती है तो देखते क्या होता। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने कंसिडर किया S R latch using NAND gate. यहाँ पर ये जो लैच है इसका ये वाला जो इनपुट है वो एस कॉम्प्लीमेंट और ये जो NAND gate है इसका ये वाला जो इनपुट है वो क्या है, वो है आर कॉम्प्लीमेंट. तो एस की वैल्यू भी वन है और आर की वैल्यू भी वन है, राइट। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें जब एस की वैल्यू वन होती है और आर की वैल्यू वन होगी तो क्या होगा, एस की वैल्यू वन है तो एस कॉम्प्लीमेंट आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा जीरो। तो ये जो NAND gate जो दिखाई दे रहा है उसका ये वाला जो इनपुट है वहाँ पर क्या जाएगा, ये वाले इनपुट पे जाएगा ज़ीरो। सिमिलरली जो आर की जो वैल्यू है वो भी है वन, तो आर कॉम्प्लीमेंट आपको क्या मिल जाएगा, आर कॉम्प्लीमेंट आपको मिल जाएगा ज़ीरो। तो जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पे क्या जाएगा, NAND gate के ये वाले इनपुट पे बेसिकली जाएगा ज़ीरो।
तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें और ये जो क्यू एन और जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट हमें जो दिखाई दे रहा है वो ऑलरेडी दिया होगा ये S R latch using NAND gate में। हमें ये जो NAND gate है इसका दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करना है, NAND gate का तीसरा वाला, ये NAND gate का चौथा वाला आउटपुट हमें फाइंड आउट करना है। सिमिलरली ये NAND gate का पहला वाला आउटपुट तो दिया होगा जो कि क्यू एन कॉम्प्लीमेंट, ये जो NAND gate है इसका दूसरा वाला आउटपुट, तीसरा वाला आउटपुट और चौथा वाला आउटपुट हमें क्या करना है, हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, जैसे कि हमने यहाँ पर डिस्कस किया था, यहाँ यहाँ पर जैसे कि हमने रिजल्ट निकाला था सेम हम लोग यहाँ पर भी निकालेंगे। तो यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका सबसे पहला दूसरा वाला आउटपुट हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं। तो जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर क्या आएगा, ये वाले इनपुट पर आएगा क्यू एन कॉम्प्लीमेंट। तो ये वाले इनपुट पर आ रहा है क्यू एन कॉम्प्लीमेंट और ये वाले इनपुट पे क्या आ रहा है zero. Zero into Q N complement आपको क्या मिल जाएगा ज़ीरो, और आप उसका अगर कॉम्प्लीमेंट ले लो तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा वन। तो ये जो NAND gate है इसका दूसरा वाला जो आउटपुट आपको जो मिला वो आपको मिला वन। अभी यहाँ पर ये जो वन है वो ये वाले NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा, जब ये वाले NAND gate का हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। तो आप देख सकते हो कि जो एरो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है, एरो कुछ इस तरीके से जा रही है। फिलहाल ये जो NAND gate है इसका हम लोग दूसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये वाला जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर क्या आएगा, ये वाले इनपुट पे ऑब्वियसली क्यू एन आएगा, जैसे कि हमने यहाँ पर डिस्कस किया था। तो ये वाला जो इनपुट है यहाँ पर क्या आ रहा है, क्यू एन आ रहा है, और यहाँ पर क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। क्यू एन इंटू ज़ीरो आपको क्या मिल जाएगा, zero. Q N into zero and operation perform करो, NAND ऑपरेशन आप कैसा परफॉर्म करोगे, सबसे पहले एंड ऑपरेशन परफॉर्म करो, रिजल्ट मिलेगा, कॉम्प्लीमेंट ले लो। तो क्यू एन इंटू ज़ीरो आपको क्या मिलेगा, आपको मिल जाएगा ज़ीरो, और उसका कॉम्प्लीमेंट ले लोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा वन। तो यहाँ पर ये जो NAND gate हमें जो दिखाई दे रहा है इसका दूसरा वाला जो आउटपुट हमें जो मिलेगा वो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा वन। यहाँ पर ये जो वन हमें जो दिखाई दे रहा है, वो जो वन है वो ये वाले NAND gate के ये वाले इनपुट पर जाएगा, जब ये NAND gate का हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। तो ये NAND gate का हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। और यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें जो एरो है वो कुछ इस तरीके से प्रोसीड हो रही है। तो जो NAND gate है इसका हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर क्या आ रहा है, ये जो NAND gate है इसके ये वाले इनपुट पर आ रहा है वन, और ये वाले इनपुट पर क्या आ रहा है ज़ीरो। वन इंटू ज़ीरो आपको क्या मिल जाएगा एंड ऑपरेशन में ज़ीरो, उसका कॉम्प्लीमेंट ले लो तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा वन। तो जो NAND gate है इसका तीसरा वाला जो आउटपुट हमें जो मिल रहा है वो हमें क्या मिल रहा है वन। यहाँ पर ये जो वन जो दिखाई दे रहा है वो ये NAND gate का ये वाला इनपुट रहेगा, जब ये NAND gate का हम लोग चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें फिलहाल ये जो NAND gate है इसका हम लोग तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट फाइंड आउट करने के लिए ये NAND gate का ये वाला इनपुट क्या रहेगा, ये वाला जो इनपुट है वो वन रहेगा ऑब्वियसली। अगर हम लोग देखें जो एरो है वो कुछ इस तरीके से आ रही है, एरो कुछ इस तरीके से आ रही है, एरो को आप ध्यान से नोटिस करो। तो यहाँ पर ये जो NAND gate है इसका ये वाले इनपुट पे आ रहा है वन और ये वाले इनपुट पे क्या आ रहा है ज़ीरो। वन ज़ीरो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा ज़ीरो, उसका कॉम्प्लीमेंट ले लोगे आपको मिल जाएगा वन। तो NAND gate का तीसरा वाला जो आउटपुट आपको जो मिलेगा वो आपको क्या मिलेगा वन। ये NAND gate का तीसरा वाला आउटपुट आपको क्या मिला, आपको मिला वन।
सिमिलरली यहाँ पर ये जो वन हमें जो दिखाई दे रहा है, ये जो वन हमें जो दिखाई दे रहा है, वो ये NAND gate के, ये वाले इनपुट पे जाएगा, जब ये NAND gate का हम लोग चौथा वाला क्या फाइंड आउट करेंगे, आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें वन यहाँ पर आ रहा है ज़ीरो, वन इंटू ज़ीरो आपको मिल जाएगा वन, फिर उसके बाद उसका कॉम्प्लीमेंट ले, वन इंटू ज़ीरो आपको मिल जाएगा ज़ीरो, उसका आप कॉम्प्लीमेंट ले लोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा वन। तो ये NAND gate का चौथा वाला भी आउटपुट आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा वन। सिमिलरली ये वाला जो NAND gate है इसका भी चौथा वाला जो आउटपुट है आपको मिलेगा वन, क्योंकि ये वाले इनपुट पर क्या आ रहा है, ये वाले इनपुट पे आ रहा है वन। क्यों वन आ रहा है, जैसे कि हमने डिस्कस किया है जो NAND gate का तीसरा वाला जो आउटपुट हमें जो मिला जो कि है वन, जो कि ये वाले NAND gate पर जाएगा, यहाँ पर ये जो वन जो मिला वो ये वाले NAND gate का इनपुट रहेगा, जब ये NAND gate का हम लोग चौथा वाला आउटपुट फाइंड आउट करेंगे। तो ऑब्वियसली हम लोग फोर्थ वाला आउटपुट फाइंड आउट कर रहे हैं, तो ये NAND gate के ये वाले इनपुट पे क्या रहेगा, वन रहेगा। तो यहाँ पर वन है और यहाँ पर भी वन है, तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पर वन है, सॉरी फॉर that, यहाँ पर वन, यहाँ पर वन आ रहा है और यहाँ पर क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। वन इंटू ज़ीरो आपको क्या मिल जाएगा, एंड ऑपरेशन आपको मिल जाएगा ज़ीरो, और उसका कॉम्प्लीमेंट ले लोगे तो आपको कितना मिल जाएगा वन। तो ये जो NAND gate का चौथा वाला जो आउटपुट आपको जो मिलेगा वो आपको मिलेगा वन। आपको यहाँ पर रुक जाना है क्योंकि अगर देखें जो जो स्टेट है वो आपको रिपीट होते हुए दिखाई दे रही है। यहाँ पर आप, आप अगर देखो यहाँ पर सबसे पहले आपको मिला वन, फिर उसके बाद यहाँ पर भी आपको मिला वन, फिर उसके बाद यहाँ पर भी आपको वन मिला, यहाँ पर भी आपको वन मिला। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें here states are getting repeat, right. So here will have to stop anyhow, यहाँ पर अपने को रुक जाना होगा। तो यहाँ पर आप अभी अगर देखें तो क्यू एन आपको क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है, और क्यू एन कॉम्प्लीमेंट भी आपको क्या मिल रहा है, आपको मिल रहा है वन। तो जब एस की वैल्यू वन होती है और आर की वैल्यू वन होती है तो क्यू एन भी हमें वन मिल रहा है और क्यू एन कॉम्प्लीमेंट भी आपको क्या मिल रहा है, वन। तो क्यू एन सबसे पहला यहाँ पर लिख देते हैं ट्रूथ टेबल में, क्यू एन भी हमें वन मिलता है और जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है वो भी हमें मिलता है वन। एस की वैल्यू जब वन होती है, आर की वैल्यू भी जब वन होती है तो क्यू एन हमें मिलता है वन और क्यू एन कॉम्प्लीमेंट भी हमें कितना मिलता है, हमें मिलता है वन। तो यहाँ पर आप अगर सोचो क्यू एन भी आपको वन मिल रहा है और क्यू एन कॉम्प्लीमेंट भी आपको वन मिल रहा है, क्या क्यू एन और क्यू एन कॉम्प्लीमेंट ये दोनों बराबर में हो सकते हैं? अगर क्यू एन अगर वन होता है तो जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है वो क्या होना चाहिए, वो ज़ीरो होना चाहिए। इसका मतलब ये कि क्यू एन और जो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट है वो दोनों बराबर में नहीं हो सकते हैं। और ये जो कंडीशन होती है इसी को ही हम लोग बोलते हैं इनवैलिड कंडीशन, या फिर बोल सकते हैं प्रोहिबिटेड कंडीशन, या फिर इनडिटर्मिनेंट कंडीशन भी बोलते हैं, जिसको रेस कंडीशन भी बोलते हैं। तो प्रोहिबिटेड कंडीशन भी बोल सकते हो, इनडिटर्मिनेंट कंडीशन भी बोल सकते हो, रेस कंडीशन भी बोल सकते हो, इनवैलिड कंडीशन भी बोल सकते हो। In prohibited condition the value of S and R will be one. Prohibited condition में जो वैल्यू होगी एस और आर की वो क्या होगी, वो होगी वन। प्रोहिबिटेड कंडीशन बोल सकते हो, इनडिटर्मिनेंट कंडीशन बोल सकते हो और रेस कंडीशन भी बोल सकते हो। रेस कंडीशन क्यों बोल सकते हो, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर ये जो वन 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 आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर भी जो वन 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 जो दिखाई दे रहा है, ये दोनों के बीच में क्या लगी होती है, दोनों के बीच में रेस लगी होती है, कौन सा वन पहला ज़ीरो होता है। और यही रीज़न की वजह से जो कंडीशन होती है इसको हम लोग बोलते हैं race condition. Race around condition नहीं, race condition. Race around condition अलग होती है जिसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे।
जे के फ्लिप फ्लॉप पढ़ेंगे तभी हम लोग बात करेंगे रेस अराउंड कंडीशन क्या होती है। और इनवैलिड कंडीशन क्यों क्यों बोलते हैं? क्योंकि अगर हम लोग देखें क्यू एन की value one Q N complement की भी वैल्यू हमें वन मिल रही है, जबकि ऐसा नहीं हो सकता क्यू एन और क्यू एन कॉम्प्लीमेंट बराबर नहीं हो सकते। और यही रीज़न की वजह से हम लोग ये कंडीशन को बोलते हैं इनवैलिड कंडीशन। तो I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा S R latch using NAND gate का। तो आपको क्वेश्चन किस तरीके से फ्रेम किए जाएँगे, इतना आपको मगजमारी करने की ज़रूरत नहीं है, जितना मैं आपको एक्सप्लेन किया इतना आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, जब तक कि आपको क्वेश्चन में पूछा नहीं जा रहा है। अगर क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है आपको तो ऑब्वियसली आपको एक्सप्लेन करना होगा। मगर अगर आप अगर किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए अगर अपियर कर रहे हो या फिर कोई एम सी क्यू एग्जाम एग्जामिनेशन दे रहे हो तो आपको क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाएँगे? S R latch using NAND gate में जब एस की वैल्यू ज़ीरो होती है और आर की वैल्यू ज़ीरो होती है तो कौन सी कंडीशन होती है? Hold condition. S R latch using NAND gate में जब एस की वैल्यू वन होती है आर की वैल्यू वन होती है तो कौन सी कंडीशन होती है? प्रोहिबिटेड कंडीशन। आपको ऐसा भी पूछा जा सकता है why prohibited condition is called as invalid condition, और when value of S is equal to one and R is equal to one then the condition is known for prohibited condition, justify your answer, या फिर आपको बोल सकता है explain the concept behind and so on. Similarly जब एस की वैल्यू वन और आर की वैल्यू ज़ीरो तो जो कंडीशन हमें जो मिलती है वो हमें कौन सी कंडीशन मिलती है? आपको ऐसा ऑप्शन दिया होगा set condition, reset condition, prohibited, और आपको दिया होगा होल्ड। तो आपको क्या लिखना है? आपको लिखना है सेट कंडीशन जब एस की वैल्यू वन हो और आर की वैल्यू ज़ीरो। तो यहाँ पर हमने क्या डिस्कस किया? यहाँ पर हमने S R latch using NAND gate के बारे में डिस्कस किया। आगे की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे S R latch using NOR gate.